वर्षों से भारतवर्ष में एक परंपरा रही, जब हमारे घरों में ऐसे अलग-अलग तरह के गोलक हुआ करते थे। गोलक में हम पैसे इस तरह से डालते थे कि ये पढ़ाई के लिए पैसा, ये स्वास्थ्य के लिए, ये मकान बनाने के लिए, ये परिवार में किसी व्यक्ति की शादी के लिए, ये गोलक जो है कभी इमरजेंसी पड़ गई तो उसके लिए। और इसी तरह से बचपन से ही पैसा हमारे गोलक में हमारे पेरेंट्स हमारे लिए डालते थे और आगे चल कर के हम उन्हीं गोलकों में वो पैसे आगे बढ़ाते रहते थे। ये परंपराएं हमारे आर्थिक स्थिति को बहुत हद तक बड़ी मजबूत रखती थीं, हमारे भविष्य को सिक्योर रखती थीं। लेकिन समय के साथ ये परंपरा को हम लोग उतनी मजबूती से आगे नहीं ले जा पाए जो भारत की बहुत ही मजबूत आर्थिक परंपरा थी। आज आप पाएंगे कि भारत सरकार अनेकों प्रकार की वेलफेयर स्कीम्स लेकर के आती है, हेल्थ को लेकर के, मातृत्व ममता को लेकर के, मकान को लेके, बिजली को लेकर, खेती को लेके, बुढ़ापे को लेकर के, एजुकेशन को लेकर के अनेकों तरह की सरकार जो है सहायता राशि लोगों को देती है। लेकिन ये जो पैसे हैं ये दिए किसी काम के लिए जाते हैं और उनका उपयोग होता कहीं और है। इसके नाते वेलफेयर स्कीम्स का जो मुख्य उद्देश्य है वो चाहे अनचाहे उतना सफल नहीं होता जितना होना चाहिए। इसीलिए भारत सरकार एक लंबे समय से इस मार्ग पर चिंतन कर रही थी कि जिस चीज़ के लिए सब्सिडी जा, दी जाती है, जिसके लिए सरकार जो है वेलफेयर फंड देती है, उस पैसे का उपयोग उसी क्षेत्र में हो या तो उसका उपयोग न हो। इसीलिए सरकार ने एक नई स्कीम लॉन्च की है and that is eRUPI. eRUPI जो है ये एक तरह से आप मानिए कि कॉन्टैक्टलेस करेंसी होगी, जिसको दी जाएगी वही उसका उपयोग कर सकता है और जिस चीज़ के लिए दी गई होगी उसी चीज़ के लिए उसका उपयोग हो सकता है। मतलब करप्शन के चांसेस लगभग लगभग जीरो। एक तरह से सरकार वेलफेयर स्कीम्स को एक बड़े ही सटीक और सचोट ढंग से लागू करना चाहती है और यही है eRUPI. मेरा ऐसा मानना है कि कॉमर्स की दुनिया में, वेलफेयर स्कीम्स की दुनिया में आज भारत के प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में अभूतपूर्व बदलाव लाने की दिशा में ये एक बहुत बड़ा कदम है। सरकार अगर हेल्थ को लेकर के किसी को पाँच लाख रुपए तक के बेनिफिट्स देती है तो वो पैसा दे करके भी नहीं दिया और न दे करके भी दिया है।
दे करके भी नहीं दिया, इसका मतलब अगर व्यक्ति ने उस हेल्थ स्कीम के तहत कभी भी बेनिफिट नहीं लिया तो वो पैसा दे करके भी नहीं दिया। लेकिन अगर उस व्यक्ति ने उसका बेनिफिट लिया और अपने हेल्थ केयर में उसने उसका इन्वेस्टमेंट किया तो सरकार ने दिया और उसका उपयोग हुआ भी। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पूरी की पूरी प्रक्रिया है कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए। मेरा ऐसा मानना है कि एक, एक तरह से एक बहुत ही नया दुनिया प्रारंभ हो रहा है। जो कॉरपोरेट हाउसेस हैं वो भी अपने एम्प्लॉयज़ को, अपने ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए अलग-अलग एसोसिएट्स को अनेकों प्रकार की फाइनेंशियल बेनिफिट वेलफेयर स्कीम के तहत देती रहती है। सीएसआर कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत देती रहती है। अब कॉरपोरेट्स भी इस तरह के वाउचर्स दे सकती हैं एनजीओज को एंड एसोसिएट्स को एंड वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस को, जिस पर्पस से उस एसोसिएट ने कंपनी या कॉरपोरेट के सीएसआर फंड को लिया है उसी पर्पस के लिए उसका उपयोग कर सकता है। इसी तरह से ग्रामीण इलाकों में अनेकों प्रकार की वेलफेयर स्कीम्स चलती हैं, चाहे वो खेती से संबंधित हो, चाहे गांव में मकान बनाने से संबंधित हो, इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित हो, पीने के पानी से संबंधित हो या अनेकों क्षेत्र के। सरकार इस तरह के अनेकों प्रकार के कॉन्टैक्टलेस वेलफेयर स्कीम के तहत करेंसी दे सकती है। ये ई करेंसी नहीं है, लेकिन ये कहीं ना कहीं हमारे मोबाइल फ़ोन में उस अमाउंट का एक तरह से आप मान करके चलिए कि वाउचर आ चुका होगा और उस वाउचर का हम उपयोग कर पाएंगे, जिसको क्यूआर स्कैन के थ्रू हम उसको एनकैश कर सकते हैं। और सिर्फ दो ही स्टेप की ये पूरे की पूरी प्रक्रिया होगी। मतलब आपके पास उसी तरह से आप पैसा पे कर सकते हैं जैसे आप पेटीएम से पे करते हैं, जैसे अपने बैंक अकाउंट से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र करते हैं। क्यूआर कोड के माध्यम से इमीडिएटली इस पैसे का बेनिफिट लिया जा पाएगा। एक तरह से ये भारत सरकार का करप्शन हटाओ की दिशा में एक बहुत बड़ा कदम माना जा सकता है। ये भारत की अर्थनीति का एक बहुत ही मजबूत स्टेप होगा और कहीं ना कहीं यूपीआई जो आज दुनिया में सबसे ज़्यादा अर्थशास्त्र की दुनिया में जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा विचार और बातें चल रही हैं, उस दिशा में यूपीआई ने जो कदम चला है ये सही मायने में लोक कल्याण की दिशा में नरेंद्र भाई मोदी की सरकार ने जो ये कदम चला है ये सही में सराहनीय है, प्रशंसनीय है और प्रत्येक विद्यार्थी को इस विषय पर पढ़ना चाहिए क्योंकि यह भारत का भविष्य है। धन्यवाद।